EPF account में जो आपके पेंशन की राशि पड़ी होती है, तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि पेंशन का सारा पैसा निकासी कर लेते हैं और ईपीएफ में ने जो आपका पेंशन के लिए आपका पैसा जमा करके रखा हुआ है, आप चाहे तो उस पेंशन की राशि को मंथली मंथली ले सकते हैं एज ए मंथली। तो इसके लिए आपको कुछ प्रोसेस करना होता है और इस प्रोसेस करने के बाद आपके अकाउंट पे पर महीने पेंशन के रूप में राशि आती रहती है, जितनी भी राशि आपकी जमा हो आपके ईपीएफ खाते में। तो आज की वीडियो में मैं आपको वही प्रोसेस बताने वाला हूं कि किस तरह से आप EPF account से अपने पेंशन को चालू करा सकते हैं। नमस्कार, मैं हरिशंकर, आप देख रहे हैं T R T Hindi YouTube channel. इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, इससे आपकी भी सहायता होगी। अगर आपके अगल-बगल में कुछ वृद्धजन हैं या कोई सरकारी एम्प्लॉय है तो उनका भी फायदा हो जाएगा। फायदा इस तरह से होगा कि एक मुश्त पैसे निकालने से कोई फायदा नहीं है। आपको अगर पर मंथ कुछ भी राशि आती है ये अच्छी बात है, और लेकिन कुछ बातों का ख्याल रखना है कि ये जो पर मंथ आपको पेंशन मिलेगी वो कैसे मिलेगी। सबसे पहली बात तो ये आपको ध्यान रखना है कि जब तक आप रिटायर नहीं हो जाते हैं तब तक ये पेंशन आपका चालू नहीं होता है। रिटायर होने के बाद भी आपको छः महीने का वेट करना पड़ता है। बहुत सारे लोगों का जल्द हो जाता है, लेकिन मैंने बहुत सारे लोगों का अप्लाई किया है, इस केस में मैंने देखा है कि छः महीने का समय लगता है। सिक्स मंथ के बाद आप अपने पेंशन का जो राशि है उसे पर मंथ के हिसाब से चालू करा सकते हैं। आप चलिए देखते हैं प्रोसेस क्या है। सबसे पहले तो आप समझ लीजिए कि आपके पास ये जानकारी होनी जरूरी है कि आपके EPF account में आपका प्रोफाइल फुल अपडेट होना चाहिए, Profile Photo और आपका Address update होना चाहिए। इसके बाद जा करके आपके प्रोफाइल में Mark Exit यानी Date of Retirement भी अपडेट होनी चाहिए। और ये चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ ये करनी कैसी है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको एक लिंक मिल जाएगा फुल पीएफ विड्रॉल। आप उस वीडियो को देखिए क्योंकि आपको आवश्यकता पड़ सकती है। अगर ईपीएफ खाते में आपका राशि पड़ा हुआ है तो आप उस वीडियो को देखने के बाद अपने सारे राशि को निकाल भी सकते हैं और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद पेंशन चालू कर सकते हैं। चलिए, ये सारी चीज़ें अगर आपकी अपडेट है तो फिर आप ऑनलाइन सर्विसेज पे आएंगे और ये जो क्लेम थर्टी वन का ऑप्शन आ रहा है आपको इस पर क्लिक कर देना है। चलिए, हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद ये मेंबर डिटेल्स सारी चीज़ें आ जाती है और यहाँ पर देखिए आपको सर्विस डिटेल्स के अंदर डेट ऑफ ज्वाइनिंग और डेट ऑफ एग्जिस्ट दोनों दिखाई पड़ जाएगा। अब बस आपको अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे डालना है। फटाफट से अकाउंट नंबर डाल लेते हैं हम। अकाउंट नंबर डालने के बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर I agree के नीचे यस पर क्लिक कर देंगे। ये अप्रूव होगा। ये यहाँ पर देखिए ग्रीन टिक लग जाएगा। तो प्रोसीड टू ऑनलाइन क्लेम पर क्लिक कर रहे हैं। हम लोग क्लेम नहीं करने वाले, हम लोग बस इसमें मंथली पेंशन चालू करने वाले हैं। एक ऑप्शन जोड़ा गया है, आप इसे देख लें ध्यान से। अब देखिए I want to apply for का एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। सिलेक्ट क्लेम ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए monthly pension form ten D ये आपको दिखाई पड़ रहा है, आपको इसे सिलेक्ट करना है।
सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे क्या कहता है, नॉमिनेशन डिटेल्स नॉट अवेलेबल, यानी कि इनका जिनका मैं अप्लाई कर रहा हूँ इनका नॉमिनी ऐड नहीं है। नॉमिनी ऐड अगर नहीं होगा तो फिर आपका मंथली पेंशन चालू नहीं होगा। तो इससे पहले अगर आपके साथ भी ये एरर आता है तो नॉमिनी ऐड कर लीजिए। और नॉमिनी ऐड करने का क्या प्रोसेस है, इस पर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप ईपीएफ की सारी जानकारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से ले सकते हैं। चलिए तो इनका मैं थोड़ा वीडियो को पॉज करके नॉमिनी ऐड कर देता हूँ। अगर आप लोग भी इच्छुक हैं तो इसी वीडियो में थोड़ा बता देता हूँ कि नॉमिनी कैसे ऐड करनी है। तो यहाँ पे देखिए मैनेज पे आएंगे, ई नॉमिनेशन का आपको एक ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। आप क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख लीजिए नॉमिनी तो इनका ऐड है, यहाँ देख लीजिए इन्होंने नॉमिनी 24 जनवरी को किया हुआ है, बट बा, बात क्या है, इनका शायद ई साइन नहीं हुआ है, देख लेते हैं। हाँ, इनका ई साइन वेरीफाई नहीं हुआ है, जो, जो कि करना अनिवार्य है, नहीं, नहीं तो आपका ई नॉमिनेशन सक्सेस नहीं होता है। चलिए पहले मैं ये पूरा कर लेता हूँ। तो ई साइन करने के लिए आप यहाँ चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे और थोड़ा वेट करेंगे। वेट करने के बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलते हैं आपको, आधार नंबर, यूआईडी, टोकन वगैरह। तो आधार नंबर यहाँ हम आधार से ही कर लेते हैं, फटाफट से आधार नंबर इनका यहाँ पे मैं दर्ज कर देता हूँ। अब आधार संख्या डालने के बाद यहाँ पे देखिए आपको मिलेगा गेट ओटीपी, ठीक है। यहाँ पे टीओटीपी नहीं, यहाँ पे आपको गेट ओटीपी को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे गेट ओटीपी आप क्लिक करेंगे तो रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी अब भेजी जा चुकी है। अब ओटीपी यहाँ पे दर्ज करना है आपको। ओटीपी डालने के बाद नीचे के चेक बॉक्स को इनेबल करना है और ये लास्ट का जो सबमिट दिखाई पड़ रहा है आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे डाटा प्रोसेसिंग ले लेगा। लेने के बाद देखिए पेज आपको ऑटोमेटिक रीडायरेक्ट कर देगा। देखिए देखिए क्या हो रहा है। हाँ, यहाँ देखिए पीडीएफ साइन सक्सेसफुली। अब आपका ई साइन वेरिफिकेशन यानी कि ई नॉमिनेशन अब आपका पूरा हो चुका है। अब हम लोग अप्लाई करने अगर जाते हैं तो हमारा अप्लाई हो जाएगा। चलिए हम फिर से यहाँ पे आते हैं, क्लेम फॉर्म पे आते हैं। यहाँ पे आने के बाद Bank account, Bank account दर्ज कर लेते हैं। दर्ज करने के बाद वेरीफाई पर क्लिक करके यस करेंगे और लास्ट में प्रोसीड टू ऑनलाइन क्लेम पर क्लिक करेंगे। और फिर यहाँ पे देख लीजिए I want to apply, यहाँ पे मंथली पेंशन टेन डी को आपको सेलेक्ट करना है। अब देखिए क्या कहता है, not eligible age date of joining EPF is after age 58 years. यानी कि देखिए अब परेशानी क्या हो रही है, परेशानी ये हो रही है, यहाँ परेशानी क्या हो रही है, यहाँ पे परेशानी ये हो रही है, यहाँ पे कह रहा है not eligible age date of joining EPF is after age 58 years, यानी अंठावन वर्ष के बाद इन्होंने ईपीएफ को ज्वाइन किया, जिस कारण से ये अप्लाई नहीं हो पाएगा इनका पेंशन। लेकिन अगर आपने पहले अप्लाई किया हुआ है तो देख लीजिए प्रोसेस। हाँ, तो यहाँ पे टेन डी को सिलेक्ट करने के बाद फैमिली डिटेल्स आपको दिखाई पड़ेगा, यानी कि जो अभी आपने ई नॉमिनेशन किया उनका डिटेल्स दिखाई पड़ जाएगा। अब एम्प्लॉय का आपको पूरा का पूरा एड्रेस डाल देना है। डालने के बाद लास्ट में मैं अपना पहचान स्थापित करने वाले चेकबॉक्स को इनेबल करना है और यहाँ पे गेट आधार ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगी, आप ओटीपी डाल के वेरीफाई कर लेंगे और इस तरह से आपका पेंशन अगले महीने से चालू हो जाएगा और आपके अकाउंट पर पर मंथ पेंशन के रूप में जो भी राशि होगी सरकार के द्वारा जो फंडिंग होगी वो आपको मिलता रहेगा।
तो ये था पूरा प्रोसेस पेंशन चालू करने का। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।